अच्छा बच्छा प्रेशर मैनेज कर लेता है और अच्छा इंप्लाई अच्छा प्रेशर मैनेज कर लेता है और जिसके उपर कभी प्रेशर ही ने पड़ा जब भी प्रेशर पड़ा वह भाग गया हो तो उसके उपर लाइफ में कभी भी प्रेशर बनेगा तो वह क्या करे इतना है उसके अंदर तकलीफ को बरदाश करना है पदा हो कि तकलीफ थोड़ी देर की है हम क्या कहते हैं भाग जाते हम कहते हैं इजी रास्ता निकालें यह होगा ऐसा नहीं होगा कि आप कोई हमारा काम है कि आपको बेतरी नंदास से गाइड करें और आपको बजाएं कि यह से कम हैं सारी चीज़ें आपको ना क्लास में करवा दूँगा यह वोकैबलिरी आपने कम से कम एक घंटा आपने मजे देना है मुस्तकिल इंगलिश के लिए बस कई वोकैबलिरी हलकी करूँगा तो ग्रैमर थोड़ी सी बढ़ा दूँगा एक घंटा सवा घंटा बस रोज आना आपने देना ही देना है मैस के सौ सवाल भी है ना कर रोजा ना एक घंटा करोगे न तो हो जाएंगे एक घंटा एंगलिश एक घंटा मैस आंके बंद करकी यह काम करना ही करना है और जहां जहां आपको जबर करना है कहीं कहीं आपने जो काटम पीटी करनी लाइफ में वो करनी है इसको आपने नहीं चोड़ना है और 10-15 दिन होता है तकलीफ फिर उसकी हो जाती है आदत तकलीफ शुरू की दिनों की होती है आदत नहीं बनी विये सिस्टम में एक चीज दाखिल हो गई नहीं अब उसको तोड़ा सा एड़्जस किया चीज़ों को हिलाया जुलाया हिम्मत की क्लियर क्या करना शुरू क्या करते करते समन में आगे हाँ हो जाएगा मगर किसी ने शुरू नहीं किया तो इसको समझी नहीं आएगा दो दिन किया तीन दिन किया छोड़ दिया फिर भी नहीं होगा तो आप दस पंदरा बीस दिन कंटिनिसली आप दे हर चीज आपके बिलकुल ऐसी हो जाएगी स्मूध हो जाएगी बसका मतलब ही नहीं इसको केरी फावड करना असान हो जाएगा दो दिन किया तीन दिन किया चार दिन किया एक दिन छोड़ दिया पिर नहीं होगा आप से तो मेरा मैसेज क्लियर है ना तो पढ़ाई मैनेज कैसे करनी है किस चीज़ को प्रियरिटी देनी है किस चीज़ को पहले रखना है किसी चीज़ को दूसरे नमबर पर रखना है ये आपको क्लियर हो AIVM में हमारे पास कई रातें ऐसी आही है हमने रातें जा गी हैं आपने तो इंटर वालो ने जाई पैंडेम width में तो वो भी आसान हो गया वगर कई रातें मैंने जागी है, कई रातें हमने जागी है कि हमने पूरी रात पढ़ाई किये बस नाश्त्व किये और सो गए इनाश्टा की आई वे चले गए और क्लास में जाके बस सो गए पूरी पूरी रात एक दिन में तीन-तीन पेपर होते थे हमारे आप लोग कहरो ना कि सर पेपर एक दिन में तीन-तीन पेपर होते थे बास वकात एक दिन में टीचर ने दोई टीचर ने एकी दिन रिपोर्ट अपने सब्मेट करने की डेडलाइन दे दी ओई भाई प्यासी ठकन अब मगर ये लाइफ में ना सिखा दिया नोने कि प्रेशर कैसे मैनेज करना है खड़ा कर दो किसी आई भी वाले को और खड़ा कर दो किसी और उनिवस्टी वाले को उसने ओल लाइफ में प्रेशर कितनी दफ़ा मैनेज किया है बहुत मैनेज किया है और उसने शायद एकी दफ़ा मैनेज किया है तो प्रिशर मैनेज करना कैसे आएगा जब प्रिशर को उठाएंगे तो यह आएगा ना तो जो हिम्मत वाले बच्चे वही जाएंगे आई बे में जाने की लिजिबिलिटी यह नहीं है कि कहीं कोर्स में दाखला ले लिया फीज जमा करा दी जो मेहनत करेगा वही जाएगा और मेहनत ऐसे नहीं करें कि जी दस दस गंटे बढ़ाई करनी है मैंना आप से कहा है अभी मिझे आप दें एक गंटा सवा गंटा इंगलिश एक गंटा मैट्स जिसकी अच्छी होता है एक गंटा के पंदरा मिनिट भी देदे बहुत है और जिसकी मैट्स इशू वाली है और वो गाप यह वाले भी स्टूट्स बेटें यहाँ पे वो ज्यादा ज़्यादा टाइम देंगे तो उनकी बात हो रही जो इंट है अगर बच्चे को टेंशन नहीं लेनी और इसको अगर सिर्फ सीखना है तो मैं सिखा दूँगा बगर एडमिशन लेने के लिए तो भाई फिर आगे मैजे हुए ना बोले के सार आपने तो मेरा रिजल्ट नहीं आया सार और मैं तो भाई मैं तो यहाँ पर करके देने आ अब तो रिजल्ट आ जाएगा तो अगर किसी को वाकि स्ट्रेस हो रहे है न और वह परेशान हो रहे है तो क्या कहा है आके सर को चुपके से क्या दे यह मैसेज कर दे परसनल नंबर पे सर प्लीज मिझे हमवक के बार आज नहीं आज नहीं कहा यह आज सब मिच से नहीं अबूल झाल झाल झाल